आज हम करेंगे principle of conservation of angular momentum. According to this principle, when no external torque acts on a system of particles, then the total angular momentum of the system remains always a constant. ठीक है, मतलब ये हुआ कि अगर आप बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा रहे हो किसी ऑब्जेक्ट को घुमाने के लिए, तो उसका जो angular momentum है वो हमेशा सेम रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये रिलेशन हमने पढ़ा था टॉर्क और angular momentum के बीच में, tau external is equal to D L by D T. जैसा कि आपने force is equal to D P by D T पढ़ा हुआ था, उसी का एनालॉगस आपका एंगुलर में टॉर्क हो जाता है। फोर्स का एनालॉगस क्या होता है? टॉर्क, और पी का एनालॉगस क्या होता है? एल। ठीक है, जो लीनियर के केस में इक्वेशन है वैसी आपकी एंगुलर के केस में भी इक्वेशन रहती है। सिर्फ चेंजेस आपके क्या रहते हैं एंगुलर वाले, जो इक्वेशन है, जैसे टॉर्क आपका एंगुलर फोर्स होती है और एल आपका angular momentum रहता है। तो ये कहता है कि जब आपने बाहर से कोई एंगुलर फोर्स नहीं लगाई, मतलब कि आपने टॉर्क नहीं लगाया, तो जो आपका angular, derivative of angular momentum है वो ज़ीरो हो जाएगा। और किसी भी टर्म का डेरिवेटिव तभी ज़ीरो हो सकता है जब वो टर्म आपकी या तो कांस्टेंट हो या फिर खुद ज़ीरो हो। तो हम इसको कांस्टेंट मान लेते हैं। अब एल के साथ हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रिलेशन पढ़ा था इससे पहले, L is equal to I omega. तो एल को मैं आई ओमेगा अगर कर दूं तो ये आ जाएगा कांस्टेंट। तो ये जो कांस्टेंट आपने पढ़ा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आई इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया और ओमेगा इसमें एंगुलर स्पीड है कि कितनी स्पीड से वो घूम रहा है, उसको डब्ल्यू कहेंगे। और आई हुआ मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कि आपका मास और डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो आई अगर हम देखें, आई की इक्वेशन अगर हम समझ रहे हैं तो आई आपका किसके बराबर होता है? एम आर स्क्वायर के बराबर, जो हमने पढ़ा है जनरल इक्वेशन इसकी। तो ये आई जो है वो आपका आर के ऊपर डिपेंड करता है और ओमेगा आपका जो स्पीड है, मतलब कितनी स्पीड से वो घूम रहा है। दो चीज़ें आपने जो इनका प्रोडक्ट है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अब दो चीज़ों का प्रोडक्ट कांस्टेंट कब होता है? जब आप, अगर आप एक चीज़ को बढ़ाते हो तो दूसरी चीज़ उसको बैलेंस करने के लिए कम हो जाती है। तो ये चीज़ आपने इसमें ध्यान रखनी है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल अब हम पढ़ेंगे, जैसे कि आपको दिया गया है some examples of conservation of angular momentum. तो बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल हम ओलंपिक्स से ले लेते हैं। आपने जिमनास्ट देखा होगा, आप इसमें आपके आइस स्केटिंग रहती है या कोई और तरह की एक्टिविटी रहती है, तो आपने देखा होगा कि आइस स्केटिंग के टाइम जब कोई गर्ल अपने हाथ पूरे फैला के रखती है तो इसको हम आर बोलेंगे, कैपिटल आर। तो आई किसके ऊपर डिपेंड करता है? आर के ऊपर, क्योंकि I is equal to M R square है। तो आर बढ़ेगा तो आपका आई भी बढ़ेगा। ठीक है, मतलब इसका आर जो लेंथ है वो क्या है, ज़्यादा है, तो इसलिए इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा होगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा होगा तो ओमेगा क्या होगा, कम। मैंने आपको कहा ना कि कांस्टेंट रहेगा तो अगर आई बढ़ रहा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ रहा है, तो ओमेगा क्या होगा, कम। तो that means जब उसके हाथ खुले हुए हैं तो वो लड़की धीरे धीरे रोटेट करेगी, उसकी एंगुलर स्पीड कम होगी, मतलब धीरे धीरे रोटेट करेगी। लेकिन जैसे ही वो अपने हाथ इकट्ठे कर लेती है हाथों को इकट्ठा करेगी तो टोटल are क्या हो गया आपका, कम हो गया, अब ये डिस्टेंस कम हो जाएगा, ठीक है। आर कम हो गया तो इससे मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी कम हो जाएगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, आई कम हो जाएगा, तो डब्ल्यू क्या बढ़े, उसके, उसको बैलेंस करने के लिए डब्ल्यू क्या हो जाएगा, ज़्यादा, ठीक है। तो डब्ल्यू बढ़ेगा तो उसका जो स्पीड है रोटेट करने की वो ज़्यादा तेज़ हो जाएगी, ठीक है, और जल्दी जल्दी रोटेट करेगी। एक और आप ले सकते हो, अ, कोई पर्सन है जिसने वेट अपने हाथों में रखे हुए हैं, तो ये आपका टोटल are हो गया, तो वो धीरे धीरे घूमेगा, ठीक है, क्योंकि आर ज़्यादा है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है तो डब्ल्यू क्या होगा, कम होगा, उसको बैलेंस करने के लिए। और जब उसने इकट्ठे कर दिए तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी क्योंकि आर कम हो गया। ये देखो आर क्या हो गया, अब कम हो गया, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा तो उसको बैलेंस करने के लिए ओमेगा ज़्यादा हो जाएगा, मतलब ज़्यादा स्पीड से वो रोटेट करेगा। तो ये दोनों केस कब हैं, जब आपने बाहर से कोई एक्सटर्नल फोर्स आपने नहीं लगाई है। देखो बाहर से कोई फोर्स लगाई गई है, लड़की की अपनी ही फोर्स है दोनों केस में, और यहाँ पे भी जो आपने पर्सन लिया उसकी अपनी ही फोर्स रहेगी। एक एग्जाम्पल और रहता है कैट का। जब कैट फॉल करती है किसी हाइट से तो अपने पंजों को फैला देती है, मतलब अपने जो उसकी लेग्स है उनको फैला देगी। लेग्स फैलाएगी तो उससे क्या हुआ, उसका जो रेडियस है वो बढ़ जाएगा। रेडियस बढ़ेगा तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ेगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ेगा तो उससे ओमेगा क्या हो जाएगा, कम। तो जब वो नीचे गिरेगी तो आराम से गिरेगी, मतलब ये जो एंगुलर स्पीड है ये भी रोटेशन ही हम काउंट करेंगे, ये इसकी कम हो जाएगी और वो जेंटली फॉल करेगी, उसको चोट नहीं लगेगी, ठीक है। और भी ये आपके जिम्नास्टिक में ही आता होगा, आपने देखा होगा ओलंपिक्स में, ये कोई भी जिम्नास्ट ऊपर से क्या करता है, जंप करता है और रोटेट करता है और नीचे आता है और टैंक में जंप कर जाता है। तो जब उसने रोटेट करना है तो देखो ध्यान से, ये इसका टोटल are है, पूरी लेंथ उसका आर है, लेकिन उसने रोल करने के लिए क्या किया, अपनी बॉडी को इकट्ठा कर लिया। ये देखो, इससे इसकी टोटल लेंथ क्या होगी, कम होगी। आर कम हो गया तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो गया, तो इससे इसकी जो रोटेशन की स्पीड है वो बढ़ जाएगी और वो जल्दी जल्दी रोटेट करता हुआ लास्ट में सीधा होके टैंक में गिर जाएगा। तो जब उसने रोटेट करना है तो बॉडी को इकट्ठा कर लिया, इकट्ठा करने से आर कम हो जाएगा, आर कम होने से मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो गया और मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होने से उसकी एंगुलर स्पीड ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। और वो जल्दी जल्दी रोटेट करके फिर जब फॉल करने लगेगा तो दोबारा से स्ट्रेट हो जाएगा और फिर उसकी स्पीड घूमने की कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये कुछ एक एग्जाम्पल है आपके conservation of angular momentum के, ठीक है। तो आई आपने इसमें ध्यान रखना, मैंने क्या कहा, आई किसके बराबर होगा आपका, आई होता है एम आर स्क्वायर, ठीक है, ये आपने याद रखना है इसमें। आई क्या होता है आपका, एम आर स्क्वायर। तो आई किसके ऊपर डिपेंड करता है, आर के ऊपर, ठीक है। जितना ज़्यादा आर होगा उतना ही आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा होगा।
इसके बाद आपके पास नेक्स्ट टॉपिक आता है थ्योरम ऑफ parallel एक्सिस। ये आपकी थ्योरम्स है दो, parallel एक्सिस और perpendicular axis की। तो parallel एक्सिस की थ्योरम मैं डायग्राम से आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगा। ये कहती है कि अगर moment of inertia of rigid body हम लेते हैं किसी एक्सिस के अराउंड, ए बी के अराउंड लेना चाहते हैं, ठीक है, इसके अराउंड अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना चाहते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आपका रहता है वो रहता है आपका equal to moment of inertia of a rigid body about another axis KL passing through the center of mass C plus, ठीक है, the product of total mass of the body and square of perpendicular distance between them. तो एक तो आप निकालना चाहते हो ए बी के अराउंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ये हो गया moment of inertia around centre of mass plus total mass of the body capital M लेना है और जो perpendicular डिस्टेंस इन दोनों के बीच में है उसका स्क्वायर, ठीक है। तो सिंपल सेंस में कहें तो I A B is equal to I K L plus M H square. मतलब ये हुआ कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो सेंटर ऑफ मास के अराउंड है उसके साथ प्लस आपने क्या करना है, जो स्क्वायर, जो डिस्टेंस है उसका स्क्वायर और इसको मास ऑफ द बॉडी के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, M total mass of the body, ठीक है। तो ये होता है, इसको बोलते हैं हम थ्योरम ऑफ parallel एक्सिस, ठीक है। तो ये डायग्राम आपने इसमें बनाना है, ये डायग्राम आपका आ गया, ठीक है। I C centre of mass के अकॉर्डिंग अराउंड आपका moment of inertia plus M H square, ठीक है। तो ये हुआ, ये किसके लिए कैलकुलेट किया हमने, आई ए बी, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट किया, ठीक है। तो इसको बोलते हैं थ्योरम ऑफ parallel एक्सिस क्योंकि ये इसके parallel है। दूसरा हमारा रहता है इसमें theorem of perpendicular axis. Theorem of perpendicular axis इससे ज्यादा सिंपल है। The moment of inertia of a plane lamina about any axis OZ perpendicular to the plane of lamina is equal to sum of the moment of inertia of the lamina about any two mutually perpendicular axis. Simple बात है, मान लो मैं आई जेड इस ओ जेड के अक्रॉस मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये moment of inertia two mutually perpendicular axis के अराउंड जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा उनके सम के बराबर रहेगा। मतलब इसका हुआ आई एक्स, इसका हुआ आई वाई, तो इन दोनों को ऐड कर दो, I X plus I Y, तो हमें किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाएगा, I Z का। तो यही इसकी इक्वेशन है, I Z is equal to I X plus I Y, where I X और आई वाई क्या है, म्यूचुअली perpendicular एक्सिस, दोनों एक दूसरे के म्यूचुअली perpendicular एक्सिस है और इन दोनों की वजह से जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा वो थर्ड perpendicular एक्सिस के अराउंड आएगा, I Z के अक्रॉस, ठीक है। और इसके अलावा एक चीज आपने और करनी है इसमें, वो है आपका Moment of inertia of some bodies of regular shape, अलग अलग जो बॉडीज रहती हैं, जैसे uniform rod of length L है, उसका कितना है, वो आता है one by twelve M L square. फिर रेक्टेंगुलर लेमिना का कितना होता है, यूनिफॉर्म सर्कुलर रिंग का कितना होता है, ये सारी वैल्यूज आपके पास दी हुई हैं। देखो स्फीयर का दिया गया है, सॉलिड स्फीयर, हॉलो स्फीयर, ये सारी वैल्यूज आपने लर्न कर लेनी है। आपको एमसीक्यू में या कई बार न्यूमेरिकल में इसके क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, बस आज के लिए इतना ही काफ़ी।